Hi everyone, welcome back to my channel Colourful Threadz. तो लीजिए एक बार फिर से हाजिर हूँ आपकी डिमांड पर एक हाफ Jacket का डिज़ाइन लेके। बहुत ही खूबसूरत सा पैटर्न है, पैटर्न आप देख ही सकते हैं। बटरफ्लाई पैटर्न पे ये पूरी डिज़ाइन बनी हुई है। बनाया है मैंने इसे राउंड नेक में और पूरी प्रॉपर इसमें फिनिशिंग दे रखी है। नीचे का बॉर्डर भी इसी तरह से बना हुआ है, बिल्कुल प्रॉपर इसका बॉर्डर वगैरह मैंने सब कुछ बताया है। तो बहुत प्यारा सा पैटर्न है, तो सीजन जाए उससे पहले इसे ज़रूर बना लीजिए। इस साल भी पहनिए, एक दो बार पहन ही सकते हैं आप, उसके बाद फिर नेक्स्ट ईयर में तो आपके बल्ले ही बल्ले होने वाली है। तो फिर मैं आपको इसकी थोड़ी सी इंफॉर्मेशन दे देती हूँ। सबसे पहले मैं बता दूँ आपको कि ये वीडियो का पार्ट टू है। part 1 ऑलरेडी अपलोड कर दिया है मैंने, जिसमें मैंने इस डिज़ाइन को बताया है कैसे डिज़ाइन बनेगी। प्लस आर्म होल की कटिंग मैंने बता दी है। पीछे का पूरा ही पल्ला मैंने part 1 में बता दिया है, आगे के पल्ले में आर्म होल की कटिंग तक मैंने उसमें बताया हुआ है। आज के वीडियो में मैं आपको इसके गले की कटिंग बताऊंगी, गले का बॉर्डर कैसे बनेगा, प्लस नीचे का बॉर्डर कैसे बनेगा, बाकी फिनिशिंग जो भी वर्क होगा वो मैं आज के वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करें, बट उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने में आपका कुछ भी नहीं जाना है, सिर्फ रेड कलर का जो बटन दिख रहा है ना, आपको उसको क्लिक करना है तो आपका मेरा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। और उसके बाद एक बेल आइकन आएगा छोटा सा, उसे भी क्लिक करें ताकि जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरे बनाए हुए प्रोजेक्ट आपसे कहीं मिस ना हो जाए। पसंद आता है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, comment करके ज़रूर बताइएगा कि आपको पैटर्न कैसा लगा, प्लस आप नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ का देखना चाहते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं।
तो जैसा कि आप जानते हैं कि ये पीछे का पूरा पल्ला मैंने आपको इसके part 1 में बता दिया है, जिसमें आर्म होल की कटिंग प्लस कितना लंबा बनाना है, ये सारी चीज़ें मैंने उसमें बता दी हैं। आज के वीडियो में मैं आपको इसका गला घटाना बताऊंगी और बॉर्डर वगैरह बनाना बताऊंगी। तो एक साइड का मैंने इसमें बना रखा है, ये राइट साइड का है और गोल गला मैंने इसमें घटाया है। ये आप देख सकते हैं प्रॉपर गोल शेप में ये गला घटा हुआ है। ये मेरा राइट साइड का है, आ, इस साइड का, और मैं जो आपको बताने वाली हूँ वो लेफ़्ट साइड में मैं आपको बताऊंगी। जैसे लेफ़्ट साइड में बनेगा सेम वैसे ही राइट साइड में बनेगा। आर्म होल इसका सेम वैसे ही घटेगा जैसे आपने पीछे के साइड में घटाया हुआ है। बाकी आ, कैसे बनाना है, कितना इसमें ऊपर के साइड में बनाना है और गला कैसे घटेगा, तो चलिए ये मैं आपको बताती हूँ लेफ़्ट साइड के पल्ले में। तो लेफ़्ट साइड वाला भी मैंने इसमें इतना बना के रखा है, तेरह पूरे पैटर्न जो हमारे बनते हैं वो बन चुके हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तेरह बटरफ्लाईज बना ली हैं और अब चौदहवीं बटरफ्लाई बनानी है। यहाँ मैं इसके बॉर्डर के साइड में हूँ, इस साइड बॉर्डर है और आर्म होल इधर घटना है, तो बॉर्डर से सेम वैसे ही जैसे बनाते हैं उसी तरह से कंटिन्यू करते हुए ये जो लास्ट वाली बटरफ्लाई है इससे पहले वाली बटरफ्लाई तक बना के रेडी करेंगे। ये देखिए यहाँ तक मैंने बना के रेडी कर लिया है और अब ये पहला और दूसरा बचा हुआ है। तो जो लास्ट वन है ये वाला जो पॉइंट है यहाँ पे हमें बना लेनी है चार डबल क्रोशिया के साथ एक लीफ, सिर्फ एक बनानी है यहाँ पे, सीधा ओवर कर देंगे। एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन बना के सेम इसी पॉइंट पे ये जो है इसी पॉइंट पे फिर से इसे ऐड करेंगे स्लिप स्टिच से। एक दो तीन चार पाँच छः, छः चेन बनाए के जो लास्ट वाला है इसमें ऐड करेंगे। तो ये हमारा आर्म होल की कटिंग हो गई। ओके, एक चेन बनाएंगे, वर्क को टर्न करेंगे और सेम जहाँ पे बनाया है इसी स्पेस पे पहले डालेंगे, एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और बाकी यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, पाँच सिंगल क्रोशिया इसमें बनाएंगे और छठी सिंगल क्रोशिया बिल्कुल लास्ट में बनाएंगे। ये हमारा इस साइड का आर्म होल घट के रेडी हो गया है। अब इसके आगे का वर्क करेंगे। ये है ऊपर वाला हिस्सा, यहीं से हमें वर्क करना है। तो ये वाली जो चेन बनाई है इसमें आपको स्लिप स्टिच बनाते हुए सबसे ऊपर वाली जो चेन है फोर्थ फर्स्ट नंबर वाली, यहाँ पर आ जाना है। इस फर्स्ट नंबर वाली चेन पर आ जाएंगे इस तरह से।
अब एक दो तीन चार, ये चार चेन एज अ बॉर्डर बनेगी। जैसे अभी तक हम अपने डिज़ाइंस को बनाते आ रहे हैं सेम वैसे ही इसमें भी बनाना है। और यहाँ पे ये जो पॉइंट है ज्वाइनिंग पॉइंट, यहाँ पे हमें बटरफ्लाई का ऊपर वाला हिस्सा बनाना है। तीन ट्रिपल क्रोशिया ओवर करेंगे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच चेन बना के सेम इसी पॉइंट पे फिर से डालेंगे और इसे जोड़ देंगे। एक दो तीन चार चेन बनाएंगे और फिर से इसी पॉइंट से डालते हुए, सॉरी उधर चार पाँच नहीं चार चेन बनानी है। और इस तरह से हमने बटरफ्लाई का ये दूसरा पार्ट बना लिया। अगेन जो नेक्स्ट ज्वाइनिंग पॉइंट है वहाँ पे स्टार्ट करेंगे। तो इसी तरह से ये देखिए, ये हमारा पहली बटरफ्लाई बन के रेडी हो गई है। ये हमारा आर्म होल घट गया है। तो जैसे आप अभी तक की इस साइड में बनाते आ रहे थे चेन के साथ कंटिन्यू करते हुए, तो इस तरह से हमें टोटल तीन बटरफ्लाई बनानी है, मीन्स छः रोज बना के रेडी करनी है। ये मेरी फर्स्ट रो है, सेकेंड रो आपको बता रही हूँ, सेम उसी पैटर्न पे थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स, तो टोटल तीन बटरफ्लाई पूरी बनेगी जिसमें छः रो बन के रेडी होगी। उसके बाद इसमें गला घटाना स्टार्ट करेंगे। तो मैं पूरी छः रोज इसमें बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बता दूँ।
देखिए इस तरह से टोटल छः रो मैंने बना ली है इसमें, एक बटरफ्लाई, दूसरी बटरफ्लाई और ये तीसरी बटरफ्लाई। और अब मैं यहाँ पे गले के साइड पर ही हूँ।
इधर से ही घटाना स्टार्ट करेंगे तो एक चेन बना के वर्क को टर्न करेंगे और स्टार्टिंग की छः जो आपकी ट्रिपल क्रोशिया है उसमें एक एक स्लिप स्टिच बना लेंगे। दो हो गई, तीन, चार, पाँच और छः। छः में स्लिप स्टिच बना ली और सातवीं में स्लिप स्टिच बना के आएंगे। ये सेवेंथ वन है और इसी में बना लेंगे एक, दो, तीन, चार, चार chain as a triple crochet. इसके बाद वाली में भी एक ट्रिपल क्रोशिया। तो ये वाला जो पार्ट है ये हमारा गले के लिए घट चुका है। दो ट्रिपल क्रोशिया बची थी, इसे मैंने वैसे ही बना लिया है और अब सेम प्रोसेस को ही रिपीट करते हुए जैसे आपके डिज़ाइन कंटिन्यू है उसे वैसे ही कंटिन्यू कर लें। तीन और चार, चार ट्रिपल क्रोशिया का एक क्लस्टर बना लेंगे और उसके बाद आगे की जो डिज़ाइन है वो सेम वैसे ही चलेगी। तो ये रो नंबर सेवन है गल मुड्ढे के बाद मीन्स आर्म होल घटाने के बाद, तो इस रो को पूरा पूरा करेंगे और रो नंबर एट बनाते हुए जो ये वाली बटरफ्लाई है, फर्स्ट बटरफ्लाई के पहले जो सेकंड बटरफ्लाई है, यहाँ तक रो नंबर एट बना के रेडी करेंगे। तो ये देखिए रो नंबर सेवन बनाया और रो नंबर एट में मैंने ये फर्स्ट वाली जो इधर से गले के साइड से ये जो बटरफ्लाई है इसे छोड़ दिया है, मीन्स इधर से एक दो तीन चार, चार बटरफ्लाई पूरी बनाई है। और चार बटरफ्लाई बनाने के बाद यहाँ पे देखिएगा ये वाली जो बटरफ्लाई है इसका ये कॉर्नर है, तो ये ट्रिपल क्रोशिया, ये ट्रिपल क्रोशिया, दो ट्रिपल क्रोशिया और ये वाली लीफ, इन्हें स्किप करेंगे और यहाँ पे हमें बना लेनी है एक ट्रिपल क्रोशिया इस तरह से। ओके, सिर्फ एक ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे और इसे यहीं पे एंड कर देंगे। ये हमारी कटिंग इस तरह से हो जाएगी। फिर से वर्क को टर्न कर लेंगे और वर्क को टर्न करके एक दो तीन चार, चार चेन बनाएंगे और इसके बाद वाला ये वाला जो पैटर्न है यहाँ पे बटरफ्लाई बना के रेडी करनी है। इस बटरफ्लाई को भी पूरा स्किप कर देंगे और इसके बाद ये वाला जो पॉइंट है यहाँ पे हमें बटरफ्लाई बना लेनी है। तो पूरा सेम पैटर्न फिर से वैसे ही बनाएंगे। एक दो तीन ट्रिपल क्रोशिया, एक दो तीन चार, चार चेन बना के यहाँ पे इसे ऐड कर देंगे और फिर से चार चेन बना के स्टार्ट करेंगे। तो ये हमारा इतना हिस्सा घट चुका है। ये जितनी बची हुई हैं, ये वाली, ये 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 जितनी भी बची हैं इन्हें पूरा सेम बनाएंगे। ये है रो नंबर नाइन, तो रो नंबर नाइन को पूरा ऐसे ही बनाएंगे और रो नंबर टेन में यहाँ तक बना के कंप्लीट करेंगे। ये वाली जो दो तीसरी वाली जो बनेगी बटरफ्लाई, इसे बना के यहाँ तक कंप्लीट करेंगे, लास्ट वाली नहीं बनाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने रो नंबर दस में एक दो तीन, तीन पूरी बना ली है। इतना हिस्सा हमारा घट चुका है। और अब यहाँ पे क्या करना है आपको, ये वाली जो रो है इसमें दो बार लूप लेंगे और सबसे लास्ट वाला जो पेटल है इस वाले पूरे बटरफ्लाई को स्किप करेंगे और इसकी लास्ट वाली पेटल से जोड़ते हुए यहाँ पे एक दो तीन, तीन ट्रिपल क्रोशिया बना लेंगे। तो ये देखिए ये बन गया। अभी अगेन चार चेन, एक दो तीन चार, चार चेन बना के वर्क को कंटिन्यू कर, टर्न करेंगे। इस वाली बटरफ्लाई को भी स्किप करेंगे और इसका वाला जो ये पैटर्न है यहाँ पे सेम पैटर्न को रिपीट करेंगे। तो ये हमारी रो नंबर इलेवन है आर्म होल की और आर्म होल में हमारे ग्यारह ही रोज बनी हुई हैं। आर्म होल घटाने के बाद मैंने टोटल ग्यारह रोज बनाई है। तो ये लास्ट रो है और इसमें इसको बनाते ही आपका गला जो है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो ये जितनी भी जैसे बनी है वर्क को कंटिन्यू करते हुए एंड पर आएंगे। तो ये देखिए इस तरह से पूरा गला बन के रेडी है। तो जैसे मैंने ये इधर वाला पार्ट आपको बनाया है, बताया है लेफ्ट वाला, सेम वैसे ही आपको इसमें राइट वाला भी बना के रेडी करना है। सेम वैसे गला सेम वैसे ही घटेगा, आप देख सकते हैं जैसे इसका घटा हुआ है वैसे ही इसमें घटेगा। वैसे ही इसमें चेन चेन बना के ये आपको सिर्फ एक एक स्टेप जो है इसके घटाने जाने हैं। अब इसमें पीछे वाले पार्ट से आगे वाले पार्ट को हमें ऐड कर देना है। तो ये हमारा सीधा है, ये सीधा वाला पार्ट है और इसका लेफ्ट साइड है तो इसका सीधा ये होगा। और अब सीधे वाले को यहाँ से इसका जो मुड्ढा है हमें इसमें ऐड कर देना है। ऐड करने के लिए ये लास्ट में जो हमारी ट्रिपल क्रोशिया है उसको इस वाली, इसकी जो फोर्थ नंबर चेन है इससे ऐड कर देना है हमें।
और उसके बाद फिर जो बीच वाला हिस्सा है इसे ऐड करेंगे। पहले एक चेन बना लीजिए ताकि बीच की गैपिंग कवर हो सके। इसे ऐड करेंगे। ये जो ट्रिपल क्रोशिया वाला पार्ट है, मीन्स लीफ वाला पार्ट है, इसके दोनों सेक्शन को इस तरह से लेंगे और एक, दो, तीन, तीन चेन, तीन सिंगल क्रोशिया से इसमें ऐड करेंगे और फिर दूसरी लीफ में आ जाएंगे। बीच में अगेन फिर से एक चेन बना लीजिए और इधर की एक लीफ इधर से लेंगे, एक लीफ इधर से, तो इसका लास्ट वाला पार्ट को लेते हुए इसमें तीन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन। बीच वाला ज्वाइनिंग पॉइंट आ गया है तो इन ज्वाइनिंग पॉइंट्स को आपस में मिला देंगे। फिर से लीफ की जो लास्ट वाला ट्रिपल क्रोशिया या चेन जो भी है उसे आपस में लेंगे और तीन सिंगल क्रोशिया इसमें बनाएंगे। एक, दो और तीन। इधर वाला पार्ट है तो बीच में पहले मैं एक चेन बनाऊंगी जिससे कि बीच वाला जो गैपिंग है वो कवर हो सके और इधर फिर से तीन सिंगल क्रोशिया, एक, दो और तीन। बीच वाला ज्वाइनिंग पॉइंट है तो इस ज्वाइनिंग पॉइंट पे आएंगे, यहाँ इसे ऐड कर देंगे। तो ये देखिए, ये हमारा ऊपर का मुड्ढा बन, बन के रेडी हो चुका है। अब एक चेन बनाएंगे और इसे यहाँ पे कट कर लेंगे और कट करने के बाद इधर वाला जो मुड्ढा है इसे भी ऐसे ही ऐड कर लेना है। तो ये देखिए, जैसे इसे ऐड किया है सेम वैसे ही इधर वाला भी ऐड कर लेंगे। और उसके बाद ये आर्म होल का पार्ट छोड़ते हुए ये जो इस साइड्स हैं दोनों की, ये वाली, इन साइड्स को हमें सुई धागे से सिल लेना है। तो जैसे कपड़े सिलते हैं सेम वैसे ही इसे पैटर्न पे पैटर्न बराबर मिलते मिलाते हुए इसे पूरा सिल लेंगे दोनों साइड को। तो पूरा मैं पहले इसे रेडी कर लेती हूँ, फिर आपको बताती हूँ इसका गला कैसे बने।
हाँ, मैंने इसे पूरा सिल के रेडी कर लिया है और अब मैं इसमें बनाने वाली हूँ गला। गला बनाने के लिए आपको कॉर्नर पे, बॉर्डर पे इसमें धागे को ऐड करना है और इसी पॉइंट से यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाना स्टार्ट करना है। तो सिंगल क्रोशिया का बॉर्डर बनाएंगे। जितनी भी यहाँ पे ट्रिपल क्रोशिया बनी हुई हैं इन सब में एक एक सिंगल क्रोशिया बना के रेडी करेंगे। टोटल आठ हमने रखी थी बॉर्डर पे, आठों पे एक एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे।
यहाँ पे जो मैंने धागा ऐड किया है वो पीछे के साइड से ऐड किया है। और अब देखिएगा ये यहाँ पे चेन नज़र आ रही है, तो इस चेन में हमें बना लेनी है एक, दो और तीन सिंगल क्रोशिया। एक बना लेनी है इस क्लस्टर पे, ये दोनों क्लस्टर आपस में मिल रहे हैं तो एक पहले इस क्लस्टर पे बनाएंगे और दूसरा दूसरे क्लस्टर पे बनाएंगे। फिर से चेन है तो चेन में बना लेंगे तीन सिंगल क्रोशिया और एक बना लेंगे क्लस्टर पे। अगेन चेन में तीन सिंगल क्रोशिया, एक बनाएंगे क्लस्टर पे। इस तरह से चेन में तीन और एक क्लस्टर पे, चेन में तीन एक क्लस्टर पे बनाते हुए यहाँ तक आ जाएंगे जहाँ पे हमारा मुड्ढा जुड़ा हुआ है। तो अब मैं मुड्ढे के साइड पे आ गई हूँ, तो एक जहाँ पे मुड्ढा जुड़ा है वहाँ पे बनाएंगे। अगेन ये क्लस्टर के बीच वाला पॉइंट है, इसमें बनाएंगे। और ये जो चेन बनी हुई है, क्लस्टर बना हुआ है, इसकी जो फर्स्ट ट्रिपल क्रोशिया है इसमें बना लेनी है तीन, तीन सिंगल क्रोशिया, तीन सिंगल क्रोशिया नेक्स्ट वन में बनाएंगे। एक, दो और तीन। एक क्लस्टर के दोनों को ज्वाइनिंग पॉइंट के बीच में बनाएंगे, फिर से तीन बनाएंगे क्लस्टर की फर्स्ट डबल क्रोशिया में, एक, दो और तीन। नेक्स्ट वाला क्लस्टर है तो इसमें बना लेंगे तीन। तो क्लस्टर की जो लीव बनी हुई है उसकी फर्स्ट वाली जो डबल ट्रिपल क्रोशिया है उसमें आपको तीन सिंगल क्रोशिया बनानी है और एक उसके बीच में बनानी है इस तरह से, ठीक है। पूरा जितना पीछे का पार्ट है इसे ऐसे ही करना है। अगेन जब आप आगे के साइड में आ जाएंगे तो चेन में तीन, एक क्लस्टर में, चेन में तीन, एक क्लस्टर में, चेन में तीन, एक क्लस्टर में, इस तरह से बनाना है। और उसके बाद जब यहाँ पे आएंगे तो ये वाली जो ट्रिपल क्रोशिया है इसमें तीन बनाएंगे सिंगल क्रोशिया जैसे उधर बनाई थी, और बाकी इनमें एक एक सिंगल क्रोशिया बना के रेडी करेंगे। तो उधर आठ नहीं सॉरी छः थी, मैंने आठ बता दिया था, ये टोटल छः हैं, छः इसमें बनानी है। और ये जो दो इसकी ट्रिपल क्रोशिया है, ये वाली जो लंबी आपको दिख रही है, तीन इसमें बनाएंगे इस वाली चेन में। सेम ऐसे ही रिपीट करते हुए एंड पर आएंगे। तो इस तरह से पूरे में बना के रेडी कर लिया मैंने सिंगल क्रोशिया। अब नेक्स्ट रो के लिए भी आपको सिंगल क्रोशिया ही बनानी है, तो एक चेन बनाएंगे, वर्क को टर्न करेंगे और जो सबसे पहली वाली सिंगल क्रोशिया है इसमें एक सिंगल क्रोशिया बना के रेडी कर लेंगे। नेक्स्ट वन में बनाएंगे, तीसरी में बनाएंगे। तो अब सिंगल क्रोशिया इसमें आपको बनी हुई है, जितनी भी आपने बनाई है उन सब के ऊपर आपको सिंगल क्रोशिया ही बनानी है और टोटल पांच रो सिंगल क्रोशिया की बना के रेडी करनी है। अगर आप चौड़ा चाह रहे हैं बॉर्डर तो आप थोड़ा ज़्यादा भी बना सकते हैं, पर बट मैं इसमें टोटल चार पाँच रो बना के रेडी करूँगी। तो पांच रो मैं सिंगल क्रोशिया की बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि इसमें लास्ट में आपको क्या करना है, लास्ट में कौन सी डिज़ाइन बना के रेडी करनी है।
कि मैंने इसमें।
पांच रो बना के रेडी कर ली है जैसा कि आप देख सकते हैं। और पांच रो के बाद अब इसमें हमें इसका फाइनल रो बनानी है। तो सेम वैसे ही इसमें पहले दो चेन बना के धागे को ऊपर को टर्न कर लेंगे और सेम पहली वाली से ही जो फर्स्ट डबल क्रोशिया है उसमें तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन। बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी नहीं बनानी है, थोड़ी छोटी ही बनाइए। और यहाँ पे एक दो तीन के बाद चौथी वाली में इसे ऐड कर देंगे। ओके, फिर से दो चेन सेम इसी प्लेस से डालेंगे, तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो और तीन, तीन स्किप करके फोर्थ वन में इसे ऐड कर देंगे। दो चेन सेम स्पेस से तीन डबल क्रोशिया उसी आ, सिंगल क्रोशिया से बनानी है जिससे आपने चेन बनाई है, और फिर इसे तीन स्किप करके फोर्थ वन में ऐड कर देंगे। तो ये आपका पूरा जो बॉर्डर है वो कुछ इस तरह से बन के रेडी होगा। सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए पूरा एंड पर आ जाएंगे और धागे को कट कर लेंगे। यहाँ पे पूरा गला ऐसे ही बना के रेडी। इस तरह से इसका गला बन के रेडी है। और गले के बाद अब सेम ही पैटर्न जो हमने यहाँ पे बनाया हुआ है, पांच सिंगल क्रोशिया प्लस उसके बाद ये कंगूरे वाले डिज़ाइन, सेम ही पैटर्न आपको इसके आर्म होल में बनाना है। तो आर्म होल में बनाने के लिए क्या करेंगे, जो नीचे वाला पार्ट है जहाँ पे आपने अपने दोनों पल्लों को आपस में जोड़ा है, इस जगह पे धागे को ऐड करेंगे। सेम ही प्लेस पे क्रोशिया हुक को डालेंगे और यहाँ पे एक चेन बना लेंगे। और अब देखिएगा ये अब आपके बटरफ्लाई का ये बना हुआ है पैटर्न। तो इसमें जो फर्स्ट नंबर वाली डबल ट्रिपल क्रोशिया बनी हुई है उसमें आपको तीन सिंगल क्रोशिया बनानी है, एक दो और तीन। फिर ये जो पैटर्न बना हुआ है नेक्स्ट वाला, इसमें आ जाएंगे और इसमें तीन सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो और तीन। यहाँ पे ज्वाइनिंग पॉइंट है, दो पेटल्स आपस में मिली हुई हैं तो इस पे डालेंगे और एक सिंगल क्रोशिया यहाँ पे बना लेंगे। अगेन ये वाला जो पैटर्न है इसमें यहाँ पे चेन हो या ट्रिपल क्रोशिया हो, जो कुछ भी हो, उसमें आपको तीन सिंगल क्रोशिया बना लेनी है सबसे लास्ट वाली में। तीन नेक्स्ट वाली में बनाएंगे, दो और तीन। उसके बाद ज्वाइनिंग पॉइंट जहाँ पे है वहाँ पे एक बना लेंगे। सेम ही पैटर्न को आपको पूरे में रिपीट करना है। इस तरह से सिंगल क्रोशिया बनेगी, सेम पैटर्न को रिपीट करेंगे और एंड पर आएंगे। तो ये देखिए यहाँ मैंने इसमें टोटल चार राउंड बनाए हैं सिंगल क्रोशिया के। एक राउंड बना के ऐड किया, फिर उतनी सिंगल क्रोशिया के ऊपर आप सिंगल क्रोशिया बना ली। जैसे गले में बनाया था सेम वैसे ही इसमें बना के रेडी किया है। और अब एंड में फिर से इसे ऐड करेंगे, एक दो दो चेन बनाएंगे, सेम इसी प्लेस से तीन डबल क्रोशिया, एक दो तीन स्किप करके फोर्थ वन में इसे ऐड कर देंगे। तो जैसे गला बना था सेम वैसे ही आपको इसका आर्म होल भी बनाना है। आज और आर्म होल जैसे एक साइड का बनेगा सेम वैसे ही दूसरे साइड का भी आर्म होल बना के रेडी करना है। तो यहाँ मैंने एक साइड का बना रखा है, ये देखिए ये है इसका आर्म होल। तो इसी तरह का पैटर्न आपको दूसरे में भी बनाना है, ऐसे ही जैसे मैंने इसमें बना रखे हैं कंगूरे सेम वैसे ही इधर बना लेते हैं। फिर से मेरा दोनों तरफ का आर्म होल भी बन के रेडी हो चुका है। और अब मैं नीचे के साइड में बैक साइड से ये उल्टा तरफ से जो कॉर्नर वाली आपकी डबल क्रोशिया है सबसे फर्स्ट नंबर की, इसमें धागे को ऐड कर लीजिए। सेम इसी प्लेस से डालना है, एक दो और तीन, तीन chain as a double crochet और एक चेन एज अ स्पेस बनाएंगे। एक स्किप करेंगे और थर्ड वन वाली में डबल क्रोशिया बना लेंगे। फिर से एक चेन, इसके बाद वाली डबल क्रोशिया स्किप करेंगे, नेक्स्ट वन में एक डबल क्रोशिया, एक चेन, उसके बाद वाले स्किप करेंगे, उसके बाद एक डबल क्रोशिया। तो बेसिकली इस तरह के ब्लॉक बना के रेडी करने हैं नीचे के साइड में। तो पूरे में ऐसे ही बनाना है, एक डबल क्रोशिया स्किप करेंगे और दूसरे में डबल क्रोशिया बनाएंगे और बीच में एक चेन का। पूरे में मैंने ब्लॉक्स बना के रेडी कर लिए हैं। और अब जो फर्स्ट नंबर ब्लॉक है इसमें एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। सेकंड नंबर ब्लॉक में बना लेनी है पांच डबल क्रोशिया, एक दो तीन चार और पाँच। थर्ड नंबर ब्लॉक में इसे ऐड करना है सिंगल क्रोशिया से। फिर से फोर्थ नंबर ब्लॉक में अगेन बनाएंगे चार डबल क्रो, पांच डबल क्रोशिया, एक दो तीन चार पांच डबल क्रोशिया और इसे ऐड कर देंगे। सेम प्रोसेस को ही पूरे में रिपीट करेंगे। इसी तरह से एक में ऐड करना है, दूसरे में पांच डबल क्रोशिया फिर ऐड करना है, फिर नेक्स्ट वन में पांच डबल क्रोशिया बना के इसे पूरा एंड तक ही ले जाना है और धागे को कट कर लेना है। उसके बाद आपको बटन्स लगा लेनी है। इसमें बटन्स लगाने के बाद ये पूरा स्वेटर बन के रेडी हो जाएगा। सो मैं पूरा इसमें बना लेती हूँ, फिर आपको इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ।
तो ये देखिए, जैसा कि मैंने आपको बताया, पूरे डिज़ाइन बन के रेडी है, पूरा स्वेटर बन के रेडी है। गले की कटिंग आप खुद ही देख सकते हैं, मैंने पहन के भी आपको दिखा दिया है कैसा लग रहा है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलूंगी आपसे कुछ नए आइडियाज़ के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you and have a nice day.